Hello everyone, welcome you all the strugglers on your own channel the Unlimited Struggler. आप सभी स्ट्रगलर्स का आपके अपने चैनल The Unlimited Struggler में एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है। Teaching aptitude की सीरीज़ में आज हम डिस्कस करेंगे टाइप्स ऑफ instructional facilities. हालांकि पहले भी हमने हल्का सा डिस्कस किया है instructional facilities के टाइप को, लेकिन आज हम एक ब्रॉडर वे में डिस्कस करेंगे, डिटेल में डिस्कस करेंगे कि किस किस तरह के जो हैं वो टाइप्स होते हैं instructional facilities के, कौन-कौन से तरीके के होते हैं, क्या-क्या उनका यूज़ होता है, किस तरह से उनको यूज़ किया जाता है। हालांकि आप सबको पता है कि किस तरह से जनरली स्टडी होती है इंडिया में, कौन-कौन सी मेथडोलॉजी अडॉप्ट की जाती है, कौन-कौन से इंस्ट्रूमेंट या इंस्ट्रक्शन मटेरियल्स, इक्विपमेंट्स हम यूज़ करते हैं। लेकिन फिर भी अगर एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू की बात करें तो it is very important, we have to know and we must know what are the various facilities of instructions. Video start करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट रहेगी कि हमारे चैनल The Unlimited Struggler को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट कर लें ताकि आपको हर आने वाले लेटेस्ट वीडियो की इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिल जाए। हमारा फेसबुक और इंस्टाग्राम पेज है The Unlimited Struggler के नाम से, उसको लाइक करें और फॉलो करें ताकि हर एजुकेशन सेक्टर का अपडेट जो है सबसे पहले आपके पास पहुंचे। Hand written notes paper one और पेपर टू Management के सॉफ्ट फॉर्म में और हार्ड फॉर्म में दोनों तरह से अवेलेबल है, बिल्कुल मिनिमम प्राइसेस पे। अगर आपको चाहिए तो आप दिए गए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं और नोट्स ले सकते हैं। तो जैसा कि मैंने आपको पहले ही बता दिया है कि instruction facilities क्या होता है। हर वो इक्विपमेंट, हर वो डिवाइस या हर वो मेथड जिसका यूज़ हम करते हैं बच्चों को इंस्ट्रक्ट करने के लिए, स्टूडेंट्स को मटेरियल डिलीवर करने के लिए, उनकी नॉलेज को एनहांस करने के लिए, और जो हमें हेल्प करता है टीचिंग learning process को एक स्मूथ और एक हेल्दी process बनाने के लिए, उस फिनोमिना को एक बेहतर फिनोमिना बनाने के लिए, ताकि बच्चों की डेवलपमेंट और ग्रोथ ज़्यादा से ज़्यादा हो। तो ऐसा डिवाइस, ऐसे इक्विपमेंट्स, हर वो चीज़ वो instructional facilities में आती है। अब जनरली अगर प्रोजेक्शन के हिसाब से बात करें तो प्रोजेक्शन के हिसाब से हम जो इंस्ट्रक्शनल मटेरियल है या instructional facilities है, सॉरी माफ़ कीजिएगा मटेरियल नहीं फैसिलिटीज़, तो instructional facilities या डिवाइसेज इक्विपमेंट्स को हम दो तरीके से बांट सकते हैं। एक तो है प्रोजेक्टेड instructional facilities और दूसरा है non projected instructional facilities. Projected instructional facilities क्या होता है? एक ऐसा विजुअल इंस्ट्रक्शनल डिवाइस हम बोल सकते हैं जिसमें विजुअल मतलब जो हमको दिख रहा है और जिसकी हेल्प से हम देख पा रहे हैं, तो उस ऐसी डिवाइस जो प्रोजेक्ट कर रहा है, माने वो प्रोजेक्शन कर रहा है। प्रोजेक्शन कैसे? एक लाइट बीम उससे क्रिएट होता है, वो लाइट बीम उस डिवाइस से जाता है दीवार पे या बोर्ड पे कहीं भी गिरता है और उस लाइट बीम की हेल्प से हमको जो है वो चीज़ें डिस्प्ले होती हैं। तो जो भी हमने चाहे स्लाइड यूज कर रहे हैं, फिल्म है, चाहे कोई विजुअल ऐसा कोई भी आइटम है, विजुअल मटेरियल विजुअल है, जो कि हमें उस लाइट बीम की सहायता से जो है वो दिख रहा है, उसको हम प्रोजेक्टेड इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी बोलेंगे।
इसके अलावा दूसरा आता है non projected instructional facilities. Non projected instructional facilities की जब बात आती है तो ऐसे डिवाइसेस, इक्विपमेंट्स में या हम कह सकते हैं कोई भी हम इंस्ट्रूमेंट यूज़ कर रहे हैं जिसमें लाइट बीम का यूज नहीं होता है या प्रोजेक्शन नहीं होती है, और उसके अलावा प्रोजेक्शन के बिना हम डिस्प्ले करते हैं, विजुअल हो, होगा, विजुअल दिखेगी चीज़ बच्चों को, स्टूडेंट्स को दिखेगा कि आप क्या समझाना चाह रहे हैं या क्या दिखाना चाह रहे हैं, वो दिखेगा उनको, विजुअल उसमें होगा, visual will be definitely there, but it will not be with the help of projection और लाइट बीम। हम उसमें लाइट बीम का यूज नहीं करेंगे, प्रोजेक्शन का यूज नहीं करेंगे, सिंपल उनको दिखाएंगे और डायरेक्ट जो है वो उनको स्टूडेंट्स जो है उसको देख पाएंगे। तो उन instructional facilities को, इक्विपमेंट्स को या उस मशीनरी को हम जो बोलेंगे वो non instructional, non projected instructional facility हम उसको बोलेंगे। ये कुछ एक टाइप है, हालांकि इनका वर्णन ज़्यादा किया जा सकता है लेकिन उतना ज़्यादा ज़रूरत है नहीं। और ये जिसने यूज़ किए होंगे ये चीज़ उसको भी मालूम है, जो यूज़ करता होगा उसको भी मालूम है, और जो यूज़ करेगा उसको भी पता लग जाएगा कि ये चीज़ होती कैसी है। इसमें दो तरह के हैं, एक तो प्रोजेक्टिव, projected instructional facility, दूसरा non projected instructional facilities. Projected में आता है आपकी फिल्म्स, जो हम मूवीज़ लगाते हैं या फिल्म छोटी शॉर्ट मूवीज़ लगाते हैं, वो फिल्म्स आ गई। स्लाइड, पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन चलती है, उसके लिए प्रोजेक्टर का यूज़ हम करते हैं। ओवरहेड प्रोजेक्टर होता है, इस पर मैंने अलग से जो है एक आपको बताया था पहले कि ओवरहेड प्रोजेक्टर क्या होता है। एक ट्रांसपेरेंट सीट होती है प्लास्टिक की, जिसके ऊपर परमानेंट मार्कर से लिखा जाता है, और उनको जो है एक ओवरहेड प्रोजेक्टर होता है। ओवरहेड मतलब उसके सिर के ऊपर जो उसका ऊपरी हिस्सा होता है वो ग्लास होता है, उसके ऊपर जस्ट ऊपर एक लेंस लगा होता है, उस लेंस की हेल्प से जो है वो रिफ्लेक्ट होती है लाइट, और हमको वो जूम करके बड़ा अक्षरों में वो जो लेंस से जो है वो दिखता है, तो उसको ओवरहेड प्रोजेक्टर बोलते हैं। इसी तरह इसी तरह से एपेडियम स्कोप होता है, वीडियो प्रोजेक्टर्स होते हैं, फिल्म स्ट्रिप्स होते हैं छोटे छोटे, ये जो है ये प्रोजेक्शन टेक्निक्स में आता है या प्रोजेक्शनल फैसिलिटीज़, प्रोजेक्शनल इंस्ट्रूमेंट्स में ये चीज़ें आती है। अगर हम बात करें non projected instructional facilities की, तो उसमें ग्राफिक्स आते हैं, डिस्प्ले बोर्ड्स आते हैं, थ्री डी मॉडल्स आते हैं, ऑडियो डिवाइसेज आती हैं और एक्टिविटीज़ होती हैं, वो भी हम non projected instructional facilities में रखेंगे। ग्राफिक्स की अगर हम बा, बात करते हैं तो चार्ट्स आ गया आपका, ठीक है, जनरली जो चार्ट्स बनाते हैं लोग, ठीक है, पेंटिंग के चार्ट आपने देखे होंगे, फ्लैश कार्ड्स हो गया, पोस्टर हो गया, पिक्चर्स एंड फोटोग्राफ्स हो गए, ग्राफ्स होते हैं, जनरली स्टैटिस्टिक्स में लोग ग्राफ्स का यूज़ करते हैं, मैथमेटिक्स में भी करते हैं। मैप्स डायग्राम हो गया, इंडिया का मैप, हिमाचल का मैप, दिल्ली का मैप, वर्ल्ड का मैप, वो मैप्स हो गए, वो सारे ग्राफिक्स में आएंगे और graphics non projected instruction facilities के अंडर आएगा।
इसके अलावा डिस्प्ले बोर्ड्स होते हैं, जैसे ब्लैक बोर्ड है। ब्लैक बोर्ड का ज़माना अब नहीं रहा है, बहुत रेयर स्कूलों में ब्लैक बोर्ड मिलेगा। वाइट बोर्ड आ गए हैं। वाइट बोर्ड में जो है वो परमानेंट, सॉरी माफ़ कीजिएगा, परमानेंट मार्कर मार्कर नहीं होता है, वो एक मार्कर होता है, इंक मार्कर जिसको हम बोलते हैं। ब्लैक बोर्ड पे चौक से लिखा जाता था। बुलेटिन बोर्ड्स होते हैं, बुलेटिन होता है जैसे आप न्यूज़ भी देखते हैं, नीचे एक लाइन चली होती है न्यूज़ की, उसको बुलेटिन बोलते हैं। तो बुलेटिन बोर्ड्स होते हैं वैसे, ठीक है। बसेस में बुलेटिन बोर्ड्स लगे होते हैं कि फलाना स्टेशन आने वाला है, बसेस चलती रहती हैं, उसके ऊपर बुलेटिन चला चलता रहता है। फनल बोर्ड होते हैं, मैग्नेटिक बोर्ड होते हैं, पैक बोर्ड होते हैं, ये सारे जो हैं वो डिस्प्ले बोर्ड्स की कैटेगरी में और नॉन प्रोजेक्टेड instructional facilities की कैटेगरी में आते हैं। इसके अलावा थ्री डी मॉडल्स होते हैं। साइंस में जनरली हम लोग देखते हैं, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में वो मॉडल्स रखे होते हैं, three D, three dimensional height width length depth सारा उसमें होता है, ठीक है। Mockups, objects and specimens, puppets, ये सारे जो हैं वो थ्री डी मॉडल्स में आते हैं। इसके अलावा ऑडियो डिवाइसेस में रेडियोज़ हैं, रिकॉर्डिंग्स हैं, डिजिटल ऑडियो प्लेयर्स हैं, टीवीज़ भी इसमें आते हैं, ठीक है। टेलीफोन एंड मोबाइल्स हैं, ये non projected instructional facilities में आते हैं। इसके अलावा अगर एक्टिविटीज़ की बात करें, जो हम ऑब्जर्वेशंस करते हैं, एक्सपेरिमेंट्स करते हैं, ड्रामा करते हैं, टीचिंग मशीन्स होती हैं, ठीक है, प्रोग्राम्ड इंस्ट्रक्शंस होती हैं, फील्ड सर्वेज होते हैं, वो सारे जो हैं वो एक्टिविटीज़ में आते हैं और non projected instructional facilities के अंडर आते हैं। अब जनरली जो यहाँ से क्वेश्चन बनता है वो किस तरह का बन सकता है कि जैसे मॉडल्स किस तरह का जो है इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी है। सबसे पहला ऑप्शन प्रोजेक्टेड, दूसरा नॉन प्रोजेक्टेड, तीसरा बोथ ए एंड बी, चौथा नन ऑफ द अबव। तो इस तरह से यहाँ से क्वेश्चन बनने की संभावना रहती है। तो आपको क्या करना है, प्रोजेक्टेड वाला एक साइड रखना है, इसको ध्यान रखना है, और नॉन प्रोजेक्टेड बाकी जो सारा बच गया वो नॉन प्रोजेक्टेड की कैटेगरी में आएगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि factors influencing the selection of instructional facilities, वो कौन कौन से फैक्टर हैं जो instructional facilities को को चूज करने के लिए एक टीचर को सबसे पहले जो है वो ध्यान में रखने पड़ते हैं, या ऐसे कौन से फैक्टर हैं जो इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी की सिलेक्शन करते वक्त जो है इन्फ्लुएंस करते हैं कि मैं इसको चूज़ करूं या इसको चूज़ करूं या कौन सी इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटीज़ का मैं यूज़ करूं। सबसे पहला जो फैक्टर है नेचर ऑफ ऑडियंस, कि हमारी ऑडियंस किस तरह की है, उसका लेवल कैसा है, उसका लिटरेसी कितनी है उसकी, उस उनका नॉलेज लेवल कितना है, आईक्यू कितना है स्टूडेंट्स का, ठीक है, क्या उनका क्लास क्या है, स्टैंडर्ड क्या है उनका। तो ये सारा जो है नेचर ऑफ ऑडियंस होता है। जिस तरह की हमारी ऑडियंस होती है उस हिसाब से हमको चूज करना पड़ता है इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी। दूसरा size of the audience, it is very important. कितने नंबर ऑफ ऑडियंस है हमारे पास है, कितने नंबर ऑफ स्टूडेंट हैं सुनने वाले या देखने वाले, ठीक है। अगर कम होंगे तो हम कोई सिंपल टेक्निक यूज़ करेंगे, ऐसी टेक्निक जिसका का इफेक्ट कम लोगों तक होता है वो करेंगे। अगर हमारे पास मास पॉपुलेशन है, मान लीजिए 500 स्टूडेंट है, 1000 स्टूडेंट हैं, तो उसके लिए हमें लाउड स्पीकर लेके आना पड़ेगा, बड़ी वाली साउंड सिस्टम, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट फैक्टर है। इसके अलावा टीचिंग ऑब्जेक्टिव्स और एक्सपेक्टेड नेचर ऑफ चेंज, कि टीचर के ऑब्जेक्टिव क्या है, वो लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं उसके, कि क्या होना, मैं क्या सिखाना चाहता हूँ, या जो परमानेंट चेंज इन बिहेवियर आए वो कितना आए, कैसा आए, किस तरह का चेंज मैं चाहता हूँ, ये भी एक बहुत बड़ा आ, मैं कहना चाहूँगा कि एक फैक्टर है जो इन्फ्लुएंस करता है सिलेक्शन ऑफ instructional facilities को। इसके अलावा नेचर ऑफ सब्जेक्ट मैटर, आप जो सब्जेक्ट मैटर डिलीवर करना चाहते हैं, जो आप उनको बताना चाहते हैं मटेरियल जिससे उनकी नॉलेज इन्हांस होगी, वो किस तरह का है। क्या आप उनको थ्योरेटिकल काम करवाना चाहते हैं, क्या आप उनको मॉडलिंग करवाना चाहते हैं, कोई मॉडल बता रहे हैं, क्या कोई एक्सपेरिमेंटल टेक्निक वहाँ यूज़ होगी, तो ये सारी भी मायने करता है कि आप क्या समझाना चाहते हैं उनको। इसके अलावा अवेलेबिलिटी ऑफ instructional facilities, कि मतलब आपके, ठीक है, आप तो चूज़ कर रहे हैं कि मुझे थ्री डी मॉडलिंग बतानी है या थ्री डी मॉडल्स बताने हैं, लेकिन क्या वो आपके इंस्टीट्यूशन में अवेलेबल हैं कि नहीं हैं, कौन सी इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी आपके पास अवेलेबल है, कौन सी नहीं है, जो होगी उसी से आपको गुजारा करना पड़ेगा। इसके अलावा रिलेटिव कॉस्ट, मतलब कॉस्ट भी हमें देखनी पड़ेगी कि कितना खर्चा आएगा फलानी instructional facilities को इक्विप करने के लिए। अगर आप मान लीजिए छोटे स्कूल की बात करते हैं, सरकारी स्कूल की बात करते हैं, फिफ्थ स्टैंडर्ड तक का जो स्कूल है, प्राइमरी स्कूल, उसमें अगर प्रोजेक्टर की हेल्प से आप लेक्चर डिलीवर कर पाएंगे तो वो एक सूटेबल ऑडियंस भी नहीं है। और दूसरी बात ये है कि वो प्रोजेक्टर बहुत ज़्यादा रिलेटिवली कॉस्टली होगा, जो कि वहाँ पे यूज़ करना थोड़ा टफ रहेगा आपके लिए, उसको ख़रीद पाना स्कूल के लिए मुश्किल रहेगा। हाँ, अगर कोई स्टैंडर्डाइज स्कूल है जो बड़े हाई पैरामीटर्स पे काम करता है, उनमें हो सकता है क्योंकि उनकी ऑडियंस भी वैसी ही होगी। तो ये सारे फैक्टर्स थे जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं, ध्यान रखने योग्य चीज़ें हैं जब भी हम एक इंस्ट्रक्शनल फैसिलिटी का चुनाव करते हैं, सिलेक्शन करते हैं, और जो फैक्टर्स इन्फ्लुएंस करते हैं during the selection of instructional facility. इसके बाद आपको मैं थोड़ा सा बता दूं, एक मेथड आता है mind mapping method. Mind mapping एक ऐसा टीचिंग मेथड है जो टोनी बुजान ने नाइनटीन सिक्सटीज़ में डेवलप किया था। अब माइंड मैपिंग का मतलब क्या है? माइंड मैपिंग का मतलब, जैसे दो वर्ड हैं, माइंड और मैप। माइंड का मतलब दिमाग, मस्तिष्क, मैप का मतलब एक चित्र या डायग्राम। तो माइंड मैपिंग का क्या मतलब है? जो भी आपको टास्क मिला है, जो भी आपका कॉन्सेप्ट है, जो भी आपका आइडिया है, उस आइडिया के ऊपर आप ब्रेनस्टॉर्मिंग करेंगे और उसके सब आइडियाज़ क्या हैं, अल्टरनेटिव्स क्या हैं, क्या-क्या मेथोडोलॉजी होगी, उसका एक मैप अपने आप के माइंड में एक तरह से बन जाएगा। और आप उन सारे शॉर्ट जो सब आइडियाज़ होंगे या जो भी आपके स्टेप्स होंगे उनको आप अरेंज करेंगे एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में कि मुझे क्या करना है, कैसे करना है, कब कौन सा स्टेप जो है वो फॉलो करना है। ये एक नॉन लीनियर ग्राफिकल लेआउट होता है या इसमें यूज़ किया जाता है। Non non linear graphical layout का मतलब जो आपको माइंड में आपके डेवलप हुआ है उसको आप डिस्प्ले नहीं कर रहे हैं कहीं पे। तो इस तरह से मतलब आप अपने माइंड में एक जरिया बना लेते हैं, एक सीक्वेंस बना लेते हैं, अरेंजमेंट तैयार कर लेते हैं कि मैं क्या करूंगा, कब करूंगा, कैसे करूंगा, डिफरेंट एक्टिविटीज़ की लिस्ट बन जाती है। इसी को हम माइंड मैपिंग कहते हैं कि मतलब हाँ, कई बार हम बोलते हैं कि हाँ जी ये तैयार है, हम बोलते हैं सर तैयार है प्लान, तो सामने वाला बोलता है कि बताओ जरा प्लान, वो सर वो तो माइंड में है। तो दैट इज़ माइंड मैपिंग। जब हमारे चीज़ में कोई पूरी प्रोसेस होती है, सारा चीज़ हमारे माइंड में होती है, हमने कहीं लिखी नहीं है, कहीं डिस्प्ले नहीं की है, कहीं डिस्क्लोज नहीं की है। तो ये था जी आज का लेक्चर। आई होप आपको पसंद आया होगा। Thanks for listening, thanks for watching. अच्छा लगा तो लाइक जरूर करें, कमेंट करें, अगर आपकी कोई क्वेरी है तो सब्सक्राइब करें और शेयर करें The Unlimited Struggler को। अगर आपकी क्वेरी आप मुझे मेल कर सकते हैं इसके Sankhyan triple six at the rate Gmail dot com पर, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं seven six two seven zero nine six one six two पे। Thank you, thanks a lot.